हेलो गाईज वेलकम बैक टो माई निव व्लॉग तो गाईज अभी हम आये हैं ताजुल मस्जित देखने यह आप पीछे देख सकते हो यह इंडिया की सबसे बड़ी मस्जित है बहुत लोगों को वैसे गलत फेमिये के जो दिल्ली की जामा मस्जित है वो सबसे बड़ी है ल आती है सबसे बिगेस्ट मस्जित हो में तो गाईज अभी हम जा रहे हैं मस्जित के अंदर की तरफ और यह इसका साइड वाला डोर है इसका फ्रंट से भी एक डोर है जो कि फिलाल बंद है उसका क्या रिज़ेन है वो तो मुझे नहीं पता बट वो फिलाल बंद है वहां स बहुत उपर सीडियों पर चड़कर यह मस्जित में आना पड़ता है और अभी हम साइड के रास्ते से आये हैं क्योंकि में डोर बंद है अभी तो फाइनली अब हम अंदर एंटर करने वाले हैं और अभी नमाज का टाइम है असर कि नमाज कैसी लिए काफी लोग आये पूरा ग्राउंड है तो आज असर की नमाज ताज मस्जित में पढ़े हैं मैं बड़ा एक्साइटेड हूं क्योंकि बहुत बड़ी मस्जित है नमाज हमने पढ़ लिए आप देख सकते हो काफी लोग आप जा रहे हैं बाहर की तरफ और अंदर से मैं आपको दिखा देता काफी प्यारा गी हुआ है माशायला इसका जो इंटीरियर है बहुत ही प्यारा लगा मुझे और आपने पिछले व्लोग में देखा होगा हम पीपल्स मॉल में घूम कर आए हैं और वहां की जो पूरी ठकान है ना यहां पर आकर पूरी गायब सी हो गई है क्योंकि यहां के नजारे ही इतने प्यारे मस्जिद में सुकून ही इतना है कि यहां पर आकर सारी ठकान हमारी गायब हो चुकी है यह मस्जिद जो है बादूर शाह जफर की हुकूमत में शाह जहां बेगम ने बनाने का अपना ड्रीम देखा था लेकिन उनके जीते जी यह ड्रीम जो है उन इसको complete होते होते 100 साल लग गए, 1980 के करीब ये मस्जिद बनकर पूरी तरह से complete हो गए थी, इस मस्जिद के जस्ट पास में एक तालाब है, जिसे मुतिया तालाब कहते हैं, जो कि इसकी खुबसूरती को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है, तो गईस यहां से देख सकते हुए कितना पीछे आ गया हूँ, बिलकुल एकदम पीछे आ गया हूँ, उसके बाद भी मस्जिद पूरे कैमरे में आ जो है, नहीं आ पा रही है, तो दोस्तों सामने जो देख रहे हो ना, ये इस मस्जिद का में दर्वाजा है, फिलाल अभी किसी रीजन्स की वज़े से बन कर दिया गया है, ये मस्जिद जो है में डोर से काफी उचाई पर है, तो बहुत सारी सीड़ियां चड़ने के बाद, ये में डोर तक हम पहुचते हैं, और उसके बाद यहां से मस्जिद में पहले एंट्री होती थी, अभी उसको बन कर दिया गया, अभी हमने वाले दर्वाजे से एंट्री लिए है, ये मस्जिद जो है चार लाख स्क्वेर मीटर में फैली होई है, और इस मस्जिद के अंदर एक बार में एक लाख पचतर हजार लोग जो है नमास पर सकते हैं, गूगल के अकॉर्डिंग, जोइन करो, लीग साथ ही प्लेयर स्पोर्ट पर आपको 10 लाख तक की लीग में फ्री एंट्री मिल रही है, उसके साथ लीडर बोर्ड और साथ बीम ड़ल्यू बाइक और उसके जैसे और भी कई सारे इनाम, अगर फैंटेसी स्पोर्ट से हट कर बात करें तो मेरा फेवरेट गेम है लुडो ओन प्लेयर स्पोर्ट, इसमें आप जीत सकते हैं 10 करोड तक डेली, अब आप यह सोच रहेंगे कि प्लेयर स्पोर्ट पर ही क्यों खेले, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह 100% safe है and made in India app है, इसमें आपका payment safe रहता है, और सबसे बड़ी बात इसे 7 million users डेली इसमें games खेलते हैं, तो कोई भी league या game आपको join करने में wait नहीं करना पड़ेगा, और तीसरी सबसे important चीज़ यह है कि इसमें आपका पैसा withdraw बहुत easy तरीके से हो जाता है, इसमें किसी भी तरह के कोई KYC की जरूरत नहीं है, आप direct इसे अपने account में transfer कर सकते हैं, और बस एक game नहीं, हर तरह की games जो अपने बचपन से खेलते आ रहे हैं, जैसे snacks and ladders, ship fight, house quiz, chase, और अब रमी भी खेल सकते हैं, तो इतने सारे games और इतने सारे winnings एक ही platform पर है, तो किसी और app पर क्यो जाना, और अब तो प्लेयर स्पोर्ट पर नया रमी game भी आ गया है, तो download करें फटाफट प्लेयर स्पोर्ट एप description में से, और यूज करें मेरा कूपन कोड प्लेयर स्पोर्ट जिससे आपको मिल जाएगा 200 रुपे तक का free sign up bonus, जिससे आप मुझे challenge कर सकते हैं, तो हो जाए एक लुडो का game, तो मेरे साथ खेलने के लिए और 10 करोड तक का इनाम जीतने के लिए, डाउनलोड करें प्लेयर स्पोर्ट एप, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे description में, बेगम शाह जाहने औरतों के नमाज पढ़ने के लिए भी इस मस्जिद में अलग से जगा बनाई है, वो जगा में आपको दिखा नहीं सकता है, क्योंकि वहां सिर्फ औरते ही जा सकती है, तो गाईज, अभी हम मस्जिद के बाहर की तरफ है, बाहर का garden है, और ये मस्जिद है, अब हम जा रहे हैं कहीं और, तो गाईज, मस्जिद से हम निकल चुके हैं, मैंने जिसे कि आपको बताया है, तो हमें शादी में आए, तो पूरा दिन हमने घूम लिया है, अब हम सीधा शादी में जाएंगे, तो दोस्तों, अभी हमें पता चला है, कि जहाँ पर हम शादी में जा रहे हैं, लेक वियू गार्डन, उस गार्डन का नाम है, वहाँ से पास में एक बहुत बड़ा लेक है, तो पहले हमने सोचा कि हम वो लेक देख लेंगे, उसके बाद हम शादी में जाएंगे, तो चलो पहले वहाँ चलते हैं, और वहाँ पर वी आईपी रोड भी है, तो बहुपाल का वी आईपी रोड भी काफी जादा फेमस है, तो वो भी हम देखेंगे, तो गाईज अभी हम आये हैं कमला पार्क, और यहां से काफी बड़ा लेक है, यहां से वियू बहुत प्यारा है, अभी अंधेरा हो गया है, तो पता नहीं आपको ठीक से दीख रहा है, यानि बठा बहुत अच्छा है, गाईज देख सकते हो कितना प्यारा वियू है सामने, जो रोड दीख रहा है आपको उसे ही कहते हैं, वी आईपी रोड, तो अभी हम वहाँ पर भी जाने वाले, फिलाल हम थोड़ी देर यहीं बेटेंगे, काफी ठंडी हवा आ रही है, पूरा दिन हमें बहुत गर्मी लगी है, और यहाँ पर आके काफी सुकून मिल रहा है, तो थोड़ी देर हम यहीं पर बेटने वाले हैं, तो गाइज, अभी हम आए है, राजभोज सेतु ब्रिज पर, यहाँ से जो है, वियू लेक का वियू जो है, बहुत ही प्यारा वियू आता है, देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है, भोपाल का, मैंने सुना है, भोपाल के इस ब्रिज के बारे में, इसकी डिजाइन ही कुछ इस तरह से किया गया है, कि हिल रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि ब्रिज हिल रहा है, बट यहाँ से वियू सच में बहुत प्यारा है, यहाँ पर बहुत सारे लोग है, और भी और सब फोटो किनिक कर रहा है, देख सकते हो, तो अभी हम राजभुच सेतू ब्रिज से अपनी काल लेकर निकल रहे हैं, वियाईपी रोड की तरफ, इस ब्रिज को क्रोस करने के बाद ही वियाईपी रोड जो है स्टार्ट हो जाता है, और वहाँ के नजारे मैं आपको आगे चलके दिखाता हूं, तो दोस्तो आ गए हैं हम भुपाल के वियाईपी रोड पर, और ट्रस्ट में गाईज रात में जो है यहाँ पर और भी जादा अच्छा लग रहा है, बहुती जादा ब्योटिफुल सा वियू आ रहा है, मुझे नहीं लगता हमारे फोन का केमरा इसे जस्टिस कर पाएगा, यहाँ पर कोई प्रोफेशनल केमरा होता तो ज़्यादा अच्छे से जस्टिस कर पाता, बट हाँ, अपनी रियल आखों से मैं देख रहा हूं, सच में बहुती ज़्यादा प्यारे नजारे हैं और व्यूज हैं, इसलिए मैं अब आपको अपडेट दे रहा हूं कि शादी फिनिश हो चुकी, देखो सब लोग जा चुके और अब हम भी जा रहे हैं आराम करेंगे, बहुत ज़्यादा थक चुके हैं, लोगयादा दोटेट टूब लोगयादा चाहँ पुके हूं कि शादी जादाई आराम करेंगे,